Hello and welcome all of you, I am doctor Varun Wasil और आज हम इस video में बात करेंगे three important questions related to cervical spine. अब आप लोगों ने बहुत ज़्यादा कमेंट्स भी किए थे और रिक्वेस्ट की थी कि आपने बैक पे बहुत एक्सरसाइज बना दी हैं, क्वेश्चंस बना दिए हैं, नी पे भी बहुत बना दिए, तो एक आप सर्वाइकल पे क्वेश्चंस लीजिए। तो सर्वाइकल स्पाइन के रिलेटेड लोगों के क्वेश्चन है कि हमें cervical collar लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। सेकंड क्वेश्चन है कि हमें सर्वाइकल स्पाइन में अगर L C five C six और सी सिक्स C7 में अगर डिस्क बल्ज है तो क्या हमें उसकी सर्जरी करवा लेनी चाहिए। और थर्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है Pillow को लेके। तो ये तीन क्वेश्चन मैं आपके लूँगा और आपके पूरे डाउट क्लियर करूँगा, तो इस video को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन पे कि हमें cervical collar लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए, अगर लगाना भी है तो कब लगाना है, वो मैं आपको बताता हूँ। तो cervical collar जो होता है वो होता है हमारा किसी मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए। मान लीजिए सर्वाइकल स्पाइन के राउंड जब आपको पेन होता है, कई बार स्टिफनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो लोग cervical collar लगाना शुरू कर देते हैं पेन को रोकने के लिए, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपको कोई इंजरी हुई है, मान लीजिए आप कहीं जा रहे हैं, रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हुआ है और एकदम से नेक को झटका लगा है, उसको स्टेबल करने के लिए हमें cervical collar चाहिए होता है। या हम जब भी मूवमेंट करते हैं, मान लीजिए नेक की मूवमेंट कोई ऊपर करता है, साइड पे करता है, तो उसको एकदम से चक्कर आता है। नेक की मूवमेंट करने में अगर आपको चक्कर आए तब आपको cervical collar लगाना है। अगर आपको सिर्फ पेन और स्टिफनेस है उसके लिए हमें cervical collar नहीं लगाना है, क्योंकि पेन और स्टिफनेस को तो हम स्ट्रेचिंग से ठीक करेंगे, और अगर हमने कॉलर लगा दिया तो वो तो और स्टिफ हो जाएगी। आप कॉलर सिर्फ तब लगाइए जब आपको हर मूवमेंट पे चक्कर आ रहा है या वॉमिटिंग की सेंसेशन आ रही है। तो इस तरह से जब भी आपका जो प्रॉब्लम होती है वो इंजरी रिलेटेड होती है या आपको किसी वजह से जो हेड को मूव करने में कहीं आपके सिम्टम्स बढ़ रहे हैं, तब आप कॉलर लगाइए। अदरवाइज सिर्फ पेन को रोकने के लिए कॉलर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और हाँ, कई लोगों को लगता है कि कॉलर लगाएंगे तो हमारे नेक के मसल वीक हो जाएंगे, इसलिए कॉलर नहीं लगाना चाहिए। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको जब सपोर्ट चाहिए, मान लीजिए आपके खुद के मसल आपको सपोर्ट नहीं दे रहे, तो कहीं ना कहीं से तो हमें पैसिव सपोर्ट चाहिए उसको स्टेबल करने के लिए, तो हम उस टाइम पे उसका यूज़ करें, पर इसको ज़्यादा देर तक नहीं यूज़ कर सकते। वो आपकी बात ठीक है कि हमें जब मसल वीकनेस तब होती है जब हम इसको सारा दिन लगा के रखते हैं और अपनी एक्सरसाइज नहीं करते। हम वो लोग अच्छे हैं जो कॉलर भी लगाते हैं टाइम के लिए, कुछ टाइम के लिए, मान लीजिए कहीं उन्होंने जाना है। और एक और हाँ, एक बहुत ज़रूरी बात है, जो cervical collar है उसको लगा के आपने कभी ड्राइव नहीं करना है, क्योंकि जो कॉलर होता है वो आपकी नेक मूवमेंट को रिस्ट्रिक्ट करता है। तो ड्राइव के टाइम हमें इधर उधर देखना पड़ता है, और अगर कॉलर लगा होगा तो एक्सीडेंट होने के भी चांस हैं। तो ये रूल्स के भी खिलाफ है, आप कॉलर लगा के कभी ड्राइव ना करें। पिछली सीट पे बैठे या ड्राइवर को बोले कि वो चलाए।
और तब आप कॉलर यूज़ कीजिए और घर पे आके अपनी नेक की एक्सरसाइज कीजिए, थोड़ी सी मूवमेंट करके नेक की एक्सरसाइज कीजिए ताकि आपके मसल भी स्टेबल रहें और आपका जो कॉलर है उसका भी जो पर्पज़ है वो सॉल्व हो जाए। तो ये था हमारा पहला क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन आपका था कि हमें स्लीपिंग Pillow लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो, तो sukoon physical therapy की वेबसाइट पे जो इस वीक का प्रोडक्ट हमारा ऑफर पे लगा है वो है हमारा टेल बोन कुशन यानी कि कॉक्सिक्स कुशन। तो ये पूरा वन वीक के लिए वैलिड रहेगा, ये आपको ऑफर में रहेगा। बाद जो है वो नया प्रोडक्ट आ जाता है। तो इस तरह से आप हर वीक चेक करते रहा करिए कि कौन कौन सा प्रोडक्ट जो है वो ऑफर पे आ रहा है। तो Pillow के ऊपर मैं आप पहले भी बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूँ, ये भी बता चुका हूँ। दो तरह के Pillow हैं, एक हम मैंने जो जिसमें बताया था जो हाइट एडजस्टेबल Pillow है जो सबके लिए हेल्पफुल है। एक हमारा थ्री कप सर्वाइकल Pillow है जो शोल्डर और नेक को सपोर्ट देने के लिए, आपका ये वाला जो बैलेंस है इसको जो बैलेंस करने के लिए जो गैप है इसको बैलेंस करने के लिए जो Pillow काम आता है वो ज़रूर होना चाहिए। और ये पुरानी चीज़ें हैं कि जब किसी को नेक की प्रॉब्लम होती है और वो कहते हैं सर्वाइकल हो गया तो आप Pillow छोड़ दो। अगर Pillow छोड़ देंगे तो हमारी तो गर्दन इस तरह से लटक जाएगी, अगर हम साइड में लेंगे तो इस तरह से रह जाएगी। तो इसको गैप को फिल करने के लिए Pillow बहुत ज़रूरी है। और Pillow लीजिए, अपने लेवल का लीजिए, लेवल का नहीं पता लगता तो मैंने वीडियो दो बनाए हुए हैं Pillow के लिए, वो जाके आप ज़रूर देखिए, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और इन पिल्लोज़ को हमारी वेबसाइट पे भी आप जाके बाय कर सकते हैं डायरेक्टली, मैं वेबसाइट का भी लिंक दे दूंगा, sukoon physical therapy dot com website पे जाइए, वहाँ से आप Pillow डायरेक्टली ऑर्डर कर सकते हैं। और नहीं तो नीचे लिखे नंबर पे जाके व्हाट्सएप मैसेज करके उसको बाय कर सकते हैं। तो ये था हमारा सर्वाइकल Pillow को लेके, वो आपको सारे क्वेश्चन वहाँ पे आपके जो है वो सॉल्व हो जाएंगे। थर्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हमें सर्वाइकल जब डिस्क हर्निएशन होता है, मान लीजिए लंबर डिस्क हर्निएशन सबको पता है कि उसकी वजह से साइटिका होता है, इसी तरह से cervical Disc Herniation की वजह से भी अगर सर्वाइकल में अगर नर्व प्रेस होती है तो उसका पेन जो है वो आर्म में जाएगा, हाथ में जाएगा। तो इसके लिए हमें सर्जरी करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है लोगों का। तो सबसे जो डिफ़िकल्ट और डेंजरस सर्जरी है वो सर्वाइकल स्पाइन की ही होती है, क्योंकि इसमें बहुत मेजर नर्व्स हैं। अगर नर्व को कुछ भी होता है तो वो हमारा जो नीचे वाला हिस्सा है वो सारा मुश्किल में पड़ सकता है। पर जिनका कंप्रेशन बहुत हाई लेवल का हो जाता है, मान लीजिए आपकी जो मसल वीकनेस शुरू हो जाए, अगर आपको इतनी ज़्यादा कंप्रेशन है, पेन के साथ साथ नमनेस टिंगलिंग है, ये चलता है, ये नॉर्मल चीज़ है, पर आपकी अगर वीकनेस ग्रिप कम होनी शुरू हो जाए तो हमें सर्जरी करवानी पड़ सकती है। आपका हाथ ना उठे, आप इस तरह से हैंड रेज करके रखते हैं तो वो धीरे धीरे आपके हाथ जो हैं वो अगर नीचे आ जाएँ, इतनी देर होल्ड ना कर पाएँ, आप कोई छोटी ग्रिप ना कर पाएँ, आपकी राइटिंग, अगर आप कोई हैंड राइटिंग या सिग्नेचर कर रहे हैं तो वो इम्बैलेंस होना शुरू हो जाए, पेन की ग्रिप ना हो, या आप कोई ग्लास होल्ड कर रहे हैं वो आपसे ना हो, इनको हम कहते हैं वीकनेस यानी कि मोटर साइंस। जब हमारा मोटर डेफिसिट शुरू हो जाता है तब हमें सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। सेंसरी लॉस अगर पूरा हो रहा है, मान लीजिए आपको ये दो फिंगर्स हैं, आपने कोई चीज़ पकड़ी है, पकड़ रहे हैं पर आपको फील नहीं हो रही कि मेरे फिंगर्स ने कोई चीज़ पकड़ी है, तो वो क्या करता है वहाँ पे वो जो सेंसरी लॉस है वो कंप्लीट डैमेज हो रहा है नर्व को, तो वहाँ से प्रेशर हटाना नर्व के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर सिर्फ आपको पेन की सेंसेशन है तो कम से कम तीन चार महीने वेट कीजिए, एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन खाइए, अपने न्यूरोलॉजिस्ट से, अपने ऑर्थोपेडिशियन से, फिजियोथेरेपिस्ट से अपनी हेल्प लीजिए। उसकी वजह से जो एक्सरसाइज करेंगे या मेडिसिन होगी उससे आपका इन्फ्लामेशन कम हो जाएगा, एक्सरसाइज से नर्व के लिए जगह बन जाएगी। उन सब चीज़ों को करके हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। पर जो मैंने आपको बताया कि अगर वीकनेस शुरू हो जाए या आपका जो सेंसेशन है वो लॉस हो जाए या आपको बॉडी के नीचे वाले हिस्से में जहाँ, क्योंकि नेक जो है अगर वहाँ पे नर्व प्रेस हो रही है तो उसका नीचे वाला हिस्सा है जो उसमें भी प्रॉब्लम शुरू होनी शुरू हो जाती है। तो अगर ऐसी चीज़ें आ रही हैं फिर हमें सर्वाइकल डिस्क की सर्जरी करवा लेनी चाहिए, फिर इतनी देर वेट नहीं करना चाहिए। तो ये थे आपके थ्री इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सर्वाइकल स्पाइन से लेके। और एक और आपको बता दूं कि हर सर्वाइकल की प्रॉब्लम, हर नेक की प्रॉब्लम सर्वाइकल की प्रॉब्लम नहीं होती। सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस या सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस कंप्लीट टर्म होता है। कभी भी आप neck pain को ऐसे मत कहा करिए मुझे सर्वाइकल हो गया, क्योंकि सर्वाइकल जो है वो इसको हम मेडिकल टर्म में नेक को सर्वाइकल बोलते हैं। तो neck pain बोलिए, यहाँ पे पेन है ट्रेपिजाइटिस होता है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस जो होता है वो एज रिलेटेड होता है, वो मैं आगे आपके चलते video में आपको बताता जाऊँगा। तो ये थे आपके थ्री आंसर्स। इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए जिसको भी आपको लगता है कि नेक की प्रॉब्लम है उसको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। आपके शेयर करने से उसको नॉलेज बढ़ेगी, अवेयरनेस बढ़ेगी, वो आगे भी आपको जो बताता है वो thank you भी करेगा कि आपने इतना अच्छा उसको video शेयर किया। तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए क्योंकि इसका एक भी video मिस करने वाला नहीं है। और बाकी सर्वाइकल स्पाइन से रिलेटेड जो भी मैंने आपके वीडियोस बनाए उसका मैं प्लेलिस्ट में आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो जाके आप ज़रूर देखिए। और सर्वाइकल पिल्लोज़ को ऑर्डर करने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जाकर डायरेक्टली ऑर्डर कर सकते हैं। Have a nice day, take care of yourself.